himachal pradesh में पशुओं के लिए लंपी चर्म रोग यानी LSD जानलेवा साबित हो रहा है। यह रोग छह जिलों में बड़ी तेजी से फैल रहा है, जिनमें शामिल हैं बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा, ऊना, सोलन तथा सिरमौर। इसमें अब तक सिरमौर में 30 और सोलन में 11 पशु मर चुके हैं। प्रदेश में 400 मामले सामने आए हुए हैं। मृत्यु दर 10% तक है। कांगड़ा जिले में 11 पशु लंपी चर्म रोग से ग्रसित पाए गए हैं। इस रोग के अन्य राज्यों से आने की आशंका बनी हुई है। इसके बावजूद अन्य राज्यों से पशुओं के प्रवेश पर रोक नहीं लगाई गई है। सबसे पहला मामला सिरमौर जिले में आया था। इसके बाद अन्य जिलों में भी मामले सामने पाए गए। अब जान लेते हैं इस रोग के बारे में। यह मवेशियों में एक अत्यधिक संक्रमण रोग है जो अन्य पशुओं या मनुष्यों से प्रभावित नहीं करता है। यह रोग चेचक और बकरी चेचक जैसे वायरस के कारण होता है और ज़्यादा कीड़ों के काटने से फैलता है। यह एक वायरल संक्रमण है जो मच्छरों, मक्खियों, जूं, ततैया आदि या दूषित भोजन और पानी के सीधे संपर्क में आने से फैलता है। अब जान लेते हैं इसके सिम्टम्स क्या होते हैं। पशुओं में सामान्य ज्वर, आंख और नाक से रिसाव, अधिक लार आना, कम दूध उत्पादन, शरीर पर गांठ जैसे मुलायम छाले, खाने में कठिनाई। आपको बता दें कि यह जानवरों की मौत का कारण भी बन सकता है। हालांकि himachal pradesh में 41 पशुओं के मारे जाने की खबर सामने आई हुई है। यह मानव स्वास्थ्य के लिए खतरा पैदा नहीं करता है। अब जान लेते हैं himachal pradesh के कितने जिले में कितने मामले सामने आए हुए हैं। सिरमौर की बात करें तो 300, सोलन में 46, ऊना में 37, कांगड़ा में 11, हमीरपुर में 4, बिलासपुर में 2, जो कि लगभग टोटल 400 केस सामने आए हुए हैं। सिरमौर जिला में पशुपालन विभाग की उप निदेशक डॉक्टर नीरू शबनम ने बताया कि इस संक्रमण के लक्षण दिखाई देने पर नज़दीकी पशु चिकित्सालय से गॉट वैक्सीन अवश्य लगवाएं। डॉक्टर नीरू शबनम ने जिला के पशुपालकों से इस संक्रमण के प्रति सावधानी बरतने की भी अपील की।